Hello students, यो वीडियो को प्रोब्लम इस्क्रिन मा देखी राकोशू, कोईशन लेकोशू, Waves in pipe and string chapter बड़ा, कोईशन मा दियेको प्रोब्लम लाई, figure बड़ा मले रिप्रिजेंट गारेकोशू, A uniform tube 60 cm लाँ, when it is open at both ends, यवटा tube सपस गारो, यसको both ends open च, यवटा लेंगा देखी राँ, यवटा लेंगा 60 cm, इनिछली, यो तूबलाइ वातर मा बटिकली प्रोब्लम इसकोशू, यति हिर यो तूबको लेंगा आँट सब्ड़ाइ ओट राटर, 14.8 cm थियो, इस बड़ा फॉस्त मा sound प्रोब्लम इसकोशू, with the help of the tuning fork of frequency 5-12 hours एगेन 48 cm of length of tube outside of the water रोधा हेरी 5-12 hours को same tuning fork ले sound produce करना सक्यों हारे यो problem द रेजोनेस tube एक्षोरिमन मा पडिशाए कोच कुने tube विद्र वाटर फिल्ड गर्यु मने क्यो वाटर ले sound लाई reflect गर्ष रज़ती part of the tube outside of the air हुँच इसले close organ pipe को काम माँच विद्र ले ओर लाई स्वटी पर ले Council रोध ले लाऌर मासमा बर्यु Bij मने सिर्ण शर्यूमिन कŉ वाटर लेकशन संशा क्रीव दे स्क्रीव। तु हर दा MAXIMUM SOUND from the tube that open end of the tube must have the anti-node तरह actually anti-node को position मने को pipe को end मना बार यो णा स्लाइड इस्लाइड यूपर से the distance of anti-node from the end of the pipe इसलाइ पारे को so, end correction मने रहा distance of anti-node from the end of the tube इस ले लेंद LME, end correction E, R, C बारे को शो इस वयए, फोस्सरेजनेटिंग कंदिशन मा, लाण प्रोस्ट इन गारेक्शन इसमा. एगञ, जते खेर ट्यूब को लेंध आउटसाइड अब दी वाटर 48 सेंटीमेटर थियो एगें साउंद प्रोडीस वाय बने यो कंडिशन रेशा सेकेंड रेजोनेटिंग कंडिशन को लागी तिस वे सेकेंड रेजोनेटिंग कंडिशन मा वाटर लेबल ले काम वर्षा नोड अनदर नोड याने रेप्लेश कवर वर्षा किना वने आमी सेकेंड रेजोनेटिंग कंडिशन माँचों रा नोड एंड नोड को बीच्छा मां एंटी नोड एंड अनदर एंटी नोड याने रेचा एगेन, एंटी नोड एग्जाक्ली इंट तूब को इंट मान आपार रा सुन डिस्टेंस आउटसाइड माला आई गर्षा जुन डिस्टेंस ला आमी इंट कोरेक्शन मांचों इए सेकेंद रिस्टेंस डिस्टेंस मां तुनिक फारखले प्रोडिस्ट कोरेको यहजाँड कोच आउट को यहाँड को यहाँड को अट पार्षा भी इंट को पार्ठ डी शेैड्लेंस लेंडर आउट सेयंड को 4 इंगिनील्ट यहाँड्वाइख स equation number 2 equation 1 in 2 लाई solve वार रहा first मा यो गिवन तुनिंग फर्ग जसको frequencies 5-12 वार्ग तुनिंग फर्ग यो air column मा प्रोडूस करने sound को wavelength फाइंड गाना सक्सों now subtracting the equation number 1 from the equation number 2 we get 3 lambda by 4 minus lambda by 4 which is equal to RSS मा यी रही था cancel वाई also subtract वादा खेरी value आउस L2 minus L1 और 3 lambda minus lambda LCM ने दाखेरी 4 value आउस 3 lambda minus lambda 2 lambda equal to L2 minus L1 2n 4 cancel वादा 2 रहाँ और lambda equal to 2 times L2 minus L1 tuning फर्ग ले गिवन temperature मा produce गरने sound को wavelength निकालनों पार वाने equation number 3 बड़ा निकालों सक्सों यो question मा देगोशों first resonating length of the tube 14.8 cm and second resonating length 48 cm that means L2 equal to 48 cm equation number 3 मा L1 रा L2 को बालो पूट गर वाने lambda equal to L1 नो सक्सों 2 times L2 means 48 minus L1 means 14.8 cm मा उसा that is 2 times 33.2 cm which is equal to 66.4 cm रब मेटर मा कन्मट गाता खेरी divided by 100 which is 0.664 m गीबन temperature मा गीबन तेम्परेचर मा wavelength of the sound produced by the tuning fork of the frequency 5 to L1 को लागी value आयो 0.664 m नाव बेलसिटी अब दी sound in air एड गीबन तेम्परेचर वी को दो लिखना सक्सों frequency into wavelength यूज गर एको tuning fork को frequency equation मा देगोशो 500 to L1 and wavelength of the sound in air 0.664 m which is equal to 340 m per second question मा कुने resonating tube experiments अगा related हुने question देखोशा गाने जो इले पने in correction ला calculate गारने परशा normally आमले open organ pipe और closed organ pipe मने देखोशा गाने in correction ला नेगलेट गाता आऊंच बट जती खेरा resonating tube experiment बड़ा question शोच तेती खेरा in correction ला always consider गारने resonating tube experiment मा in correction को बैलू solve रा निकाला सक्सों जुन वेब लेंद को बैलू 0.64 मीटर निकाले गोशों येसला equation number 1 और equation number 2 मा पूट गारे रा easily in correction को बैलू निकाला सक्सों from the equation 1 lambda को बैलू कैलको डिवारे को 0.664 divided by 4 equal to L1 को बैलू 14.8 cm बट वेब लेंद लाइ मीटर मा लेको सावाने 14.8 cm which is equal to 0. plus E को बैलू solve रा निकाले रा E 0.166 minus यो बैलू LHS मा ओ दाखरी minus 0.148 which is equal to E रेस बड़ इन को बैलू E आयो 0.018 मीटर फोस्ट कर्डिक्शन बड़ा velocity of the sound at given temperature and इन करेक्शन अब दी गीबन ट्यूब फाइन कारी बैसी अब नेक्स्ट पार्ट अब दी मा मुग वरू find the lowest frequency to which the tube will re-sounds when it is open at both ends बाने शोदो अब यो गीबन ट्यूब लाया आम्रे बाहरा निकालेू रेसारी प्लेस करेक्शा जसको both ends open शो बाने यो ट्यूब बड़ा प्रोडूशो ने lowest frequency of the sound that means fundamental frequency of the sound शोदो बाने यो ट्यूब बड़ा फोस्ट मोड वाइब्रिशन मा रिशाउन हो दाखेरी येसमा इस्टेशनरी वेबलाइट ड्रह गरनो पार बाने सेंटर मा लाई गर्शन नूड किना बाने open in मा जोईले पानी एंटी नोट बारनो बार्श यो इंट को एंटी नोट यो पोजिशन मा ए रा अनदर इंट को एंटी नोट यो पोजिशन मा ए पाइब को इंट देखी एंटी नोट समा को डिस्टेंस लाई इ सिमिलारी यो साइड मा बानी पाइब को इंट देखी अटी नोट समा को डिस्टेंस इ रव फस्ट मोड अव वाइब्रेशन मा स्टेशनरी वेब फर्म्ज देखाऊनू पार वने अमे लाइक दिस एसरी सोगरो सक्सों यो ओपन अर्गेन पायपले प्रोडुस करने फंडामेंटल मोड अव वाइब्रेशन को सौपशगरम्धल मोड अव वाइब्रेशन मा शाउब्ट ऊस्इलेट घर्धा खेरी वेबलेंथ अव दी साउब्दा उन चा वणे एँटीनोड देखी एँटीनोड समाको डिस्टेंस वनेगो वेबलेंथ को हाह होनले लेंदा 1 by 2 को वालू इक्वाल हुनु परचा ट्यूब को ओन लेंध L प्लस बोद साइट को इन्ट को इन्ट करेक्शन 2E यो साइट को E एड़ गारनु परो यो साइट को E एंटीनोट देखी एंटीनोट समा को टोटल लेंध भायो यो साइट में E प्लस ट्यूब को लेंध L प्लस E और लेंदा 1 by 2 इक्वाल टो उन्च लेंध आप ट्यूब L 0.6 मेटर 60 सेंटीमेटर देखो शाँ जाते खरा बोद इन्ट ओपन शाँ 0.6 मेटर प्लस इन्ट को इन्ट को वालू के लगड़ गार निकाले को शाँ 0.018 0.018 इस वड़ा लेंधा 1 को वालू साल वार निकाले को लेंधा 1 इक्वाल टो उन्च 1.272 मेटर देन दे फंडामेंटल फ्रिक्वेंची प्रोदूस फ्रम दे गीबन ओपन अलिगन पाइप F1 को वालू निकालना पार वार वाने वालूसिती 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